Trump ने यह भी कहा है कि वो प्रोटेक्ट करेंगे हिंदूज को।
पूरी दुनिया पे असर पड़ेगा, बहुत ज्यादा असर पड़ेगा।
भाई साहब, भारत का नाम लिए बगैर ना कहीं पर पूरी दुनिया में इलेक्शन विलेक्शन नहीं होते। अब अब वो उसके अंदर उनको लेना ही पड़ता है। अब देख लें, उन्होंने लिया नाम।
जहां भी जाते हैं वो क्रीज से बाहर निकल के खेलते हैं, इंडियन डायस्पोरा की बात करते हैं।
लेकिन एक बात तो साबित हो गई और वो ये है कि india एक बड़ी ताकत है और ऐसी बड़ी ताकत है कि
trump ने एक स्टेटमेंट देता, trump आके बांग्लादेश पे पॉलिसी चेंज करेगा।
trump ने एक बड़ी स्टेटमेंट दी है india के बारे में। उन्होंने india से टाई स्ट्रेंथन करने की बात की है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi को गुड फ्रेंड कहा है trump ने और to boost friendship with Modi ये नारा भी लगाया है trump ने। और इसी के अंदर trump ने यह भी कहा है कि वो प्रोटेक्ट करेंगे हिंदूज को। ना सिर्फ उन्होंने अमेरिका में रहने वाले हिंदूज इंडियन कम्युनिटी की बात की है, बल्कि साथ ही बांग्लादेश में हिंदुओं के ऊपर जो जुल्म सितम हुआ या हो रहा है उसके ऊपर भी आवाज उठाई है। अमेरिका में जो इंडियन कम्युनिटी बहुत बड़ी तादाद में, बहुत पॉपुलर और बहुत इन्फ्लुएंशियल इंडियन कम्युनिटी है अमेरिका के अंदर, अगर trump ये इलेक्शन जीतते हैं और प्रेसिडेंट बनते हैं तो वो india से अपने जो बायलैटरल टाइज हैं उसको स्ट्रेंथन करेंगे और modi को एज ए फ्रेंड ही लेंगे। इसके बाद जो hindu अमेरिकन ग्रुप्स हैं उन्होंने प्रेस किया trump को for promising to protect rights of Hindus. तो इस इससे पता चलता है कि जो hindu ग्रुप्स हैं अमेरिका के अंदर वो इस स्टेटमेंट के बाद सामने आ रहे हैं। लेकिन एक बात तो साबित हो गई और वो ये है कि india एक बड़ी ताकत है और ऐसी बड़ी ताकत है कि जो अमेरिका के इलेक्शन है उसके अंदर भी india india हो रहा है। सर ये है, ये बात देख लें, india की जो प्रेजेंस है वो तो मौजूद है यहाँ पर। भारत की बात हो रही है, पाकिस्तान की बात हो रही है, उन्होंने पाकिस्तान की बात की है trump ने, पाकिस्तान की, वरना वो ये कह सकते थे ना कैटेगोरिकली तो उन्होंने हिंदूज की बात की ना, तो ये तो बात नहीं की कि जी जो यहाँ पर जो मुस्लिम्स हैं या जो पाकिस्तानीज हैं उनके साथ जो हो रहा है हम उन उनके साथ जो है मैं करूंगा, ऐसी तो कोई बात नहीं की trump ने। तो ऑब्वियसली trump india के साथ बहुत अच्छी टाइज रखेंगे, स्ट्रेंथन करेंगे, ये तो अंडरस्टूड बात है, हंड्रेड परसेंट बात है भाई। पाकिस्तान के साथ तो उनको टाई स्ट्रेंथन करने या उससे कोई फर्क नहीं पड़ता ना, वो करें ना करें, क्योंकि उन्होंने कारोबार जो करना है, जो ट्रेड करनी है, जो इन्वेस्टमेंट करनी है वो india के साथ। अब देखें ना आप trump trump का जो एजेंडा है, तो ऑब्वियसली फिर उन्होंने ये जो बात की तो इसके अंदर हमें ये तो पता चलता है कि भाई साहब भारत का नाम लिए बगैर ना कहीं पर पूरी दुनिया में इलेक्शन विलेक्शन नहीं होते। अब अब वो उसके अंदर उनको लेना ही पड़ता है। अब देख लें उन्होंने लिया नाम। अच्छा, इससे पहले उनकी एक वीडियो जो वायरल हुई उसके अंदर उन्होंने कहा था कि modi is killer, और वो इसलिए कि उसके बाद उन्होंने कहा कि वो लगते तो फादर फिगर हैं, लेकिन फिर वो अपने उसके लिए कुछ भी कर सकते हैं, अपनी कंट्री के लिए ना वो सब कुछ कर सकते हैं। <laughs> फाइन, ये सिलसिला ऐसे ही चलना है, क्योंकि बिजनेसेस और जो है एग्रीमेंट्स वो उन्होंने india से ही करने हैं। तो आप देखेंगे ये बात सही कही उन्होंने, पहले से बता दी अपनी जो फॉरेन पॉलिसी है ना india के हवाले से, वो trump ने बता दी, आप ये समझ सकते हैं। तो इतनी अहमियत है india की। आप ये देखें कि अमेरिका के इलेक्शन में यहाँ पर जो है वो उन्होंने अब इतनी ट्वीट की है, इतनी बड़ी और स्टेटमेंट जारी की है।
मैं समझता हूँ it was it was a good move. इस वक्त modi साहब not only he is popular within India, उनकी टीम स्ट्रांग है। डॉक्टर jaishankar को देखें और उनकी दूसरी टीम, हर फील्ड में उनकी टीम देखें तो he is very confident. जहां भी जाते हैं वो क्रीज से बाहर निकल के खेलते हैं, इंडियन इकोनॉमी को सपोर्ट करते हैं, प्रमोट करते हैं, इंडियन डायस्पोरा की बात करते हैं। और इस तरह के फैसले तभी लिए जा सकते हैं जब आप इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट हो और आपकी पॉपुलैरिटी और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लोगों के लोगों का आपके साथ हो। लेकिन इस वक्त जो है वीजे देने शुरू कर दिए थे क्योंकि कनाडा के अंदर भारतीय निजात बहुत ज्यादा लोग हैं जिनका भारत में प्रॉपर्टी है, आना जाना है, इसके बगैर गुजारा नहीं है।
स्टूडेंट्स बहुत हैं।
तो उन्होंने वो शुरू कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता जो आइस है वो मेल्ट हो रही है, लेकिन इन हादसात की वजह से जो जस्टिन ट्रूडो हैं वो अपनी पॉपुलैरिटी लूज करते नजर आ रहे हैं। नंबर पर आने की पोजीशन रखते हैं। भारतीय डायस्पोरा दुनिया के हर बड़े मुल्क के अंदर स्ट्रांग है, उन्हें अपना फ्यूचर नजर आ रहा है, तो वो हर चीज को बैलेंस करते हैं, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल है रशिया से उन्होंने तेल लिया है, लेकिन साथ वो आ, आ, अमेरिका के साथ उनके रिलेशनशिप किस कितने क्वाड हैं जिसके अंदर वो खुद हैं, साउथ चाइना सी के अंदर वो आ, आ, ऑस्ट्रेलिया के साथ हैं, आकस है उसका नाम, और कई चीजें ऐसी हैं जो वो बिल्कुल उनके साथ they are aligned. जिस तरीके से अभी टू प्लस टू आजकल हो रही है, अभी पिछले दो दिन हमारे टोनी ब्लिंकन थे और, और Lloyd Austin, they were in India और they were meeting about the defence के उनके जो कोऑपरेशन है, वहां पे जो चीजें जहाज और शिपिंग जो वहां पे बिल्ड होगी उसके बारे में उनकी मीटिंग्स थी। सो, इसमें सबसे पहले इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी या न्यूट्रल फॉरेन पॉलिसी के लिए सबसे पहला एलिमेंट ये होता है कि आप इकोनॉमिकली स्ट्रांग हो। तो जब तक आप इकोनॉमिकली स्ट्रांग नहीं होंगे तो इस तरह के डिसीजन नहीं लिए जा सकते। और दूसरा टीम होती है, नेशनलिज्म होता है और इसके कई एलिमेंट होते हैं। जब तक आपके पास अपने लोगों की, वोटर्स की हमायत हासिल ना हो तो आप खुल के बाहर आउट ऑफ क्रीज नहीं खेल सकते। इस वक्त modi साहब not only he is popular within India, उनकी टीम स्ट्रांग है। डॉक्टर jaishankar को देखें और उनकी दूसरी टीम, हर फील्ड में उनकी टीम देखें तो he is very confident. जहां भी जाते हैं वो क्रीज से बाहर निकल के खेलते हैं, इंडियन इकोनॉमी को सपोर्ट करते हैं, प्रमोट करते हैं, इंडियन डायस्पोरा की बात करते हैं। और इस तरह के फैसले तभी लिए जा सकते हैं जब आप इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट हो और आपकी पॉपुलैरिटी और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लोगों के लोगों का आपके साथ हो। तो मैं समझता हूं इसके कई अवामिल हैं।
नमस्कार दोस्तों, चैनल पर आपका हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों, अमेरिका के जो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट हैं और जो पूर्व राष्ट्रपति भी रहे हैं डोनाल्ड trump दोस्तों, उनका एक स्टेटमेंट आया है कि जो बांग्लादेशी Hindu हैं जिन पर बहुत सारा अत्याचार हो रहा है, ये सब यूनाइटेड स्टेट्स देख रहा और मैं राष्ट्रपति बनते ही हिंदुओं की सुरक्षा में कई सारे कानून ले आऊँगा और यूनाइटेड स्टेट्स जो है वो हिंदुओं की सुरक्षा करेगा पूरी दुनिया में। दोस्तों, तो ये जो स्टेटमेंट है इससे पता चलता है कि अब दुनिया जो है वो हिंदुओं को या सनातनियों को आ, इतनी वैल्यू क्यों दे रही है, क्योंकि वो जानते हैं कि दुनिया में अगर पीस चाहिए, दुनिया में अगर शांति चाहिए तो हिंदुओं की ज़रूरत है, क्योंकि Hindu धर्म ऐसा ही ऐसा धर्म है जो शांति को प्रमोट करता है, जो पूरी दुनिया को अपनी फैमिली मानता है, वसुधैव कुटुंबकम की भावना से चलता है। तो दोस्तों, अब इस पर जो है पाकिस्तान के लोग, उनकी मीडिया जो है इस पर बहुत सारा रिएक्शन दे रही है। आइए देखते हैं कि पाकिस्तान के लोगों का, उनकी मीडिया का इस पर क्या रिएक्शन है। दोस्तों।